Hello students, students today we teach EVS lesson number 22. Lesson number 22 is palace of worship. Palace of worship क्या होता है बेटा? पैलेस ऑफ वर्शिप जहाँ हम लोग पूजा करने जाते हैं। अगर कि जो हिंदू हैं वो कहाँ जाते हैं? टेंपल में। कहाँ जाते हैं वो? टेंपल में। अगर आप बहुत सारे मंदिर हैं ना, हमारे इंडिया में भी बहुत सारे टेंपल हैं और उसमें सब लोग कोई कहीं जाता है, कोई कहीं जाता है, कोई किसी भगवान की पूजा करता है। तो हमारे जो भगवान होते हैं हिंदुओं के, वो कहाँ होते हैं? टेंपल में। ठीक है। नेक्स्ट है आपका मॉस्क्यू। मॉस्क्यू क्या है? मस्जिद। मस्जिद में कौन जाते हैं? जो मुस्लिम होते हैं, मोमडन्स होते हैं, वो कहाँ जाते हैं? मॉस्क्यू में। मॉस्क्यू में वो क्या करने जाते हैं? नमाज़ पढ़ने के लिए। तो हमारे भारत में बहुत बड़ी बड़ी मस्जिद भी हैं और जिसमें एशिया की सबसे बड़ी मस्जिद कहाँ पे है? हमारी देवबंद में है। ठीक है। तो <clears throat> थोड़ा सा इस बात का भी ध्यान रखा करें कि कोई सी चीज़ नहीं आपको पता चल रही है। फिर है चर्च। चर्च में कौन जाते हैं? क्रिश्चियन। हमारे इंडिया में भी बहुत सारे चर्च हैं, लेकिन मेन जो चर्च होते हैं, जो चर्च में जाते हैं वो जाते हैं अंग्रेज जो होते हैं ना आपके, कहते हैं ना इंग्लैंड में जो हैं, तो वो लोग कहाँ जाते हैं? अमेरिका, इंग्लैंड वाले चर्च में। ठीक है। फिर आपका गुरुद्वारा। तो गुरुद्वारा कहाँ होता है? गुरुद्वारा भी वो गुरुद्वारे में कौन जाते हैं? सिख जाते हैं। सिख कौन होते हैं? जो सर पे पगड़ी बांधते हैं और जिनके सर पे जूड़ा बना के रखते हैं ना, आपने देखा होगा सरदार जी बोलते हैं जिनको आप, तो गुरुद्वारे में जाते हैं वो लोग। और हमारे देश का सबसे सुंदर गुरुद्वारा और सबसे बड़ा गुरुद्वारा है गोल्डन टेम्पल। नाम उसका गोल्डन टेम्पल है, बट वो क्या है? एक गुरुद्वारा। ये आप पिक्चर जो देख रहे हो ये गोल्डन टेम्पल की ही है। ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आपको थोड़ा सा अपना तैयारी करनी है। अब देखिए इसका आपको जो बुक वर्क, तो इसमें ऐसा है नहीं, <clears throat> आप इसमें बता सकते हो कि हिंदू कहाँ जाते हैं, मुस्लिम कहाँ जाते हैं। तो आपको इसको लेसन को बहुत ध्यान से बुक में, कॉपी में कंप्लीट करना है। तो सबसे पहला वो है आपका पैलेस ऑफ वर्शिप लेसन डालना है, लेसन नंबर ट्वेंटी टू डाल के। फिर आपको डालना है टेम्पल। तो टेम्पल में कौन जाता है? कौन जाता है टेम्पल में? मुस्लिम। मुस्लिम जाते हैं? नहीं जाते ना। कौन जाते हैं? हिंदू। तो टेम्पल में कौन जाता है? हिंदू। फिर मॉस्क्यू, मस्जिद में कौन जाते हैं? मुस्लिम। हमारी क्लास में भी कुछ बच्चे हैं ना मुस्लिम, सबको पता है ना वो कहाँ जाते हैं प्रे करने, कहाँ जाते हैं? मॉस्क्यू, मस्जिद।
फिर है चर्च। चर्च में कौन जाते हैं? क्रिश्चियंस। ठीक है, तो क्रिश्चियन कहाँ जाते हैं? चर्च में। वहाँ पे वो कैंडल जला के प्रे करते हैं। फिर है गुरुद्वारा। गुरुद्वारे में कौन जाते हैं? सिख। सिख होते हैं, सरदार जो होते हैं वो होते हैं सिख, वो जाते हैं गुरुद्वारा में। और जो सिख होते हैं ना, सबसे बड़ी बात है बेटा, ये लोग बहुत सेवा भी करते हैं, लोगों की बहुत हेल्प करते हैं। और जो ये अपने उसमें ना, अपने गुरुद्वारे में भी सारी सेवा ये खुद ही करते हैं। सब लोग मिल के वहाँ एक दूसरे के जूते साफ़ करते हैं, बर्तन साफ़ करते हैं, एक दूसरे को खाना खिलाते हैं, सफाई करते हैं। ये सारे काम वहाँ पे जो लोग पूजा करने के लिए वहाँ जाते हैं, जो प्रे करने वहाँ जाते हैं, वो खुद ही करते हैं। ठीक है, तो अब ये आपको कॉपी में नोट करना है और बहुत साफ साफ नोट करना है। ये किसी का भी वर्क नहीं होगा, इसलिए इसे सभी बच्चे अपने आप करेंगे। सभी बच्चे इसको कंप्लीट करेंगे, कॉपी में ज़रूर नोट करेंगे, ध्यान से करेंगे। Okay, have a nice day, thank you.